हेल्यू ब्रीवन, वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल, जो भी स्टुडेंट, बेस्टी नर्सिंग का इंटरंस एकजाम देना है, अभी 2024 में, कोई भी स्टेट हो, दोजार चोविस में आप इंटरंस एकजाम या उत्तर परदेश, एब एम्यू आप इंटरंस एकजाम होगा आपका बेस्टी नर्सिंग कोर्स के लिए है, प्राइबेट और गौर्रमेंट कालेज के लिए है, और एम्यू आपके अगर अपलीकेशन फार्म भरे हुए होगे, तो आपको एम्यू बेस्टी नर्सिंग एंटरंस एकजाम देना है, राजस्तान, महाराष्टा, अब चैप्टर नंबर 6, आप इनेरी टेंस, देखिए जनेटिक्स के दो चैप्टर है, तो फर्स्ट चैप्टर तो हम लोग कर चुके हैं, जनेटिक्स का मेंडल वाला चैप्टर, सेकेंड चैप्टर भी इंपॉर्टन हो जाता है, यहां से भी आपको दो कोईश्टन तो ह यह भी इंपॉर्टन हो जाता है, अब इसमें रिप्लिकेशन में देख लेना, रिप्लिकेशन भी इंपॉर्टन हो जाता है, फिर उसके बाद ट्रांस्क्रिप्शन भी इंपॉर्टन हो जाता है, तो जनेटिक कोड से कोईश्टन हो सकता है, दे दे नहीं तो फिर नहीं द यह सा translation भी important है तो देखिए जो topic है इसमें बस छोटी छोटी चीज़े important है ऐसा नहीं कि transcription अब पूरा पढ़ना है तो आपको यही तो पता होना चाहिए कि transcription क्या होता है, translation क्या होता, replication क्या होता, किसको बूलते हैं, direct question पूछता है अब genetics में एकदम simple question बनेंगे जैसे human genome project हो गय DNA finger printing हो गया, इतने ही इस chapter के बारे में इतनी चीज़ आपको जाननी है, यहीं से एकदम simple question दो, तिन question आपको मिल जाएंगे इस chapter से, असानी से हो जाएगा, तो हम लोग देखिए अगर इस chapter को अभी मैं last में बता दूँगा कि आप इस video को देखिए और question लगाए, question हम लोग next वीडियो में question भी कर लेंगे, तो question भी कर लेंगे, और कुछ वीडियो की links आपको देदेंगे, description box में, उस video को आप देख लेंगे, genetics हो गया, next chapter जो है, evolution है, तो evolution तो हम लोग एकदम बहुत अच्छे से finish किया है, तो सब वीडियो उस पे है, तो evolution तो हमको कराना नहीं है, evolution की वीडियो करा चुके हैं, पूरी complete करा चुके हैं, तो देखिए, अब हम लोग पहले DNA और RNA के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं, यहीं से question बार बार पूछा जाता है, तो आप देखिए, यह देखिए, यहां से आप देखिए, अब यह question जो label पूछता है, फर्स्ट का name है, RNA क्या है, ribonucleic acid, तो यह RNA और DNA का नाम हो गया है, यह दो type आप नucleic acid होते हैं, यह दोनों हो नucleic acid हैं, जो living system में पाए जाते हैं, कोई भी living system का कोई cell होता है, तो उसमें DNA, RNA पाए ही जाते हैं, जितने भी living system होते हैं, तो यह देखिए, यहां से question, यह जो तीन प यह question पूशेगा, ऐसे question पूशेगा, DNA पूशेगा, genetic material कौन है, first में, first में आपका DNA देदेगा, second में आपका RNA देदेगा, third में आपका both देदेगा, और fourth option में none आप दीज देदेगा, तो आप third option लगाएंगे, क्योंकि यहां देखिए, question लिखा है, DNA act as genetic material, DNA genetic material most of the organism, अधिकत अधिर, organism में DNA ही genetic material होता है, लेकिन कहीं question ऐसे पूश लिया, DNA मतलब पूश लिया, genetic material, most of the organism में कौन सा genetic material होता है, तो आप both नहीं लगाएंगे, फिर DNA लगाएंगे, next आगे देखिए, RNA, although active genetic material, RNA भी genetic material होता है, in some virus, कुछ viruses में RNA भी genetic material होता है, अभी आगे TMB virus है, कुछ वाइरस हैं अभी हम लोग आगे देख लेंगे बाइक्टिरियो फेज हो गया है चाई भी हो गया तो उसमें क्या होतने हैं आर ने भी जनेटिक मैटियल का काम करता हैं तो यह सब चीजे जब कोईस्टिन लगाएंगे ना तो फिर और चीजे क्लियर हो जाएंगे यहां चीजे कुछ इतना important दिया नहीं गया है इसको आप आगे ले चल सकते हैं देखिए एकदम 100% तो हर एक लाइन नहीं पड़ सकते न क्योंकि पूरी यह complete करानी और important चीजे हम cover करेंगे अब देखे transcription क्या होता है देखे यहां पे दिया गया है the process of making RNA from DNA DNA से RNA का बनना क्या होता transcription होता है यह important है transcription में इतना ही आप जान लेंगे direct question पूछ लेगा transcription किसको बोलते हैं तो DNA से RNA के बनने को transcription बोलते हैं अभी पूरा वीडियो देखिए न सब और अच्छे से clear हो जाएगा अभी आगे जब central dogoma पढ़ेंगे central dogoma तो वहाँ पे clear हो जाएगा अब देखे यहां प P-L-I-C-A-T-I-O-R replication मतलब उसी का replicate बना देना उसी का copy बना देना तो वो DNA से DNA के बनना replication बनते हैं और बोलते हैं और DNA से RNA का बनना क्या बोलते हैं transcription और फिर RNA से protein का बनना translation यह देखिए अब देखिए यह कह रहा कि process of protein synthesis उसको translation बोला जाता है RNA से जब protein का बनना translation कहलाता है तो यह तीन चार चीज आप जानगे जो हर बार question पूछे जाते हैं और इस बार भी chances हैं कि question replication से आ जाए कि replication किसको बोलते हैं तो RNA से protein protein का बनना ही replication कहलाता है अब देखिए यहां पे आप देखिए यहां चीजे है कि DNA अब DNA क्या होती है एक बा DNA देख लेंगे कि DNA क्या होता है DNA इते लांग पॉलिमर यह एक लांग लंबी पॉलिमर होती है किसकी होती है डी आक्सी राइबो निकलियो टाइड यह देखिए डी आक्सी राइबो निकलियो टाइड की यह क्या होती है लांग पॉलिमर होती है किसकी DNA किसको बोलते हैं ला यहां Tide की बात कर रहा है, तो Tide में क्या क्या होते हैं, अभी सब चीज एकदम किलियर हो जाएगी, तो यहां पर देख लिजिए, यहां पर आप लिख सकते हैं, कि DNA में Sulfur जो होता है, Sulfur क्या होता है, Sulfur जो होता है, अगर Phosphorus की बात क्या जाए, कमिस्ट्रिय पढ़े न, सलफर और फासपोरस, फासपोरस क्या होता है, फासपोरस पर्जेंट होता है, DNA में ये दो चीज आप लिख लीजिए, बार-बार question पूछा जाता है, एक बार तो ये भी question पूछ लिया गया था, कि protein, P-R-O-T-E-I-N, protein में, protein में ये जो फासपोरस होता है, पर्जेंट होता है कि अपसेंट होता है, तो अपसेंट होता है, ये भी तीन पूइंट आप लिख लीजिए, protein में फासपोरस अपसेंट होता है, और DNA में सलफर अपसेंट होता है, तो ये चीज हो जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पे चीजे आप देख सकते हैं, और चीजे यहाँ पे अपसेंट है, फिर उसके बाद बैक्टिरियो फेज लेम्डा में, लेम्डा में कितने हैं, 48,502 पेर्स होते हैं, ये कोलाई की बात करेगा, तो ये कोलाई में जो 4.6 इंटू 10 के पावर 6 बेस पेर होते हैं, फिर अगर यहाँ पे ये कोईशन पूछता है, कि कोईशन पू पूछता है कि humans में जो DNA होता है, उसका haploid content कितना होता है, अगर यहीं पर deployed पूछ लेगा, तो क्या करेंगे, haploid deployed पता है न, ये haploid होता है, और ये deployed होता है, तो ये जो इन है न, इन की संक्या तो यहाँ पे दिया गया है, अब इसमें 2 से multiply कर देंगे, तो deployed भी आ और ये 10 के power 9 मतलब billion में लिखा गया है, million नहीं billion में लिखा गया है, तो ये चीज हो जाएगा, अब फिर उसके बाद यहाँ पे structure of polynucleotide chain के बारे में दिया गया, तो यहाँ पे कुछ चीजे आप देख सकते हैं, ये काफी important है, यहाँ से question पूछे जाने की संभावना है, तो ये देख लिजे, ये आप अच्छे से हर एक point को समझ लिजे ना, यहाँ से question देखिए, यहाँ पे polynucleotide DNA, यहाँ पे देखिए nucleotide, हाँ ये question देखिए, जो मैं बता रहा था nucleotide, nucleotide has three pair component, question ऐसे देदेगा कि nucleotide में कौन कौन से component होते हैं, first पे देदेगा nitrogenous base, second पे देदेगा क्या, देखिए nitrogenous base कौन कौन से होते हैं, nitrogenous base ये pentose sugar, pentose sugar होगा, तो ribose in pentose sugar में, ribose में कितने sugar होते हैं, pentose मतलब 5 sugar होते हैं, 5 carbon होता हैं, तो ribose in saver RNA के case में ribose होगा, और DNA के case में deoxy ribose होगा, तो एक nitrogenous base होगा, और second पे यहाँ पे देखेंगे, pentose sugar ये आएगा phosphate group होगा, तो क्या क्या होगा, nitrogenous base हो जाएगा, pentose sugar, तीन चीज़ होगे, base होगा, sugar होगा, और phosphate group होगे, तीन चीज़ी होगा, किसमे nucleotide में, और phosphate group ही nucleoside में नहीं होता है, तो ये different होता है, nucleotide और nucleoside में, तो यहाँ पे three component लिखा गया है, base होगा, sugar होगा, और phosphate group होगे, कि इसमें निकलियोट टाइड में तो ये कोईश्चन होई जाता है बार बार ये भी कोईश्चन पूछा जाता है जब आप कोईश्चन लगाएंगे चैनल पर लगाएंगे सब कुछ मिले गए एक्दम क्लियर कराए गया है और कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं है कि जो समझ में आ तो टाइप प्यूरीन प्यूरीन एंड प्यूरीमिडिन भाई ये देखिए लेटर के हिसाब से देखिए प्यूरीन में कितने लेटर है प्यूरीन चोटा है प्यूरीन चोटा है प्यूरीमिडिन बढ़ा है इसी के कारडिंग आप कोईश्चन सही करेंगे अब दो यही दो ही बेस होते हैं अगर की बात करेमीडिण से साइटोशिन और थाईमीन में ४ यह कोईस्ट और खुब प्यट्ट पूच था है कि डिने स्कामन फर बोथ डैय ंड और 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 ने यह इतनी बार यह important है, 10 बार star बनाईए यह 50 बार star बनाईए, star ही star बना लिजे इसको, कि question कह रहा है, जो यह cytosin based होता है यह दोनों में present होता है, common होता है, बोथ DNA and RNA में question यही पूछा जाएगा, कौन सा nitrogenous based होता है, जो DNA में भी deoxy ribose nucleic acid में पाय जाता है, और RNA ribose nucleic acid, means DNA में और RNA में कौन सा base हो, जो common होता है, दोनों में पाय जाता है, तो cytosin, यह देखिए, एकदम इसको star बनाईए, यह line पूरा लिख लिजिए, लिख लिजिए नहीं गरबर करेंगे, फिर आगे देखिए, भी आगे और interesting है, थाइमीन is present in DNA, अब देखिए, थाइमीन कह रहा है, थाइमीन जो होता है, यह only DNA में present होता है, अब यह भी question बनता है, कि कौन सा nitrogenous base है, only DNA में पाय जाएगा, तो वो थाइमीन है, यह भी question पूछता है, कि कौन सा nitrogenous base है, केवल RNA में पाय जाता है, तो uracil पाय जाता है, भाई यह सब चीज़े question बहुत बार कराईगे हैं, और बह पहली बार यह कोई मतलब खेल नहीं हो रहा है, बहुत बार खेल हो चुका है, आप पीछे हैं, आप अगर खेल यह समझ पा रहे हैं, तो आप मतलब वीडियो नहीं देखें, चैनल पर जाईए, और धुमाधार तयारी करिए, नहीं फिर खेल से चूप जाएंगे, तो selection से चूप जाएंगे, नाक्स्ट में यह देखिए, तो समझ में आ गया, इरेसिल किसमे होता है, आरेने में, थाइमीन किसमे होता है, डियने में, और दोनों में कौन होता है, साइटोसेन, तो यह चीज़े हो गई, नाइट्रोजिनस बेस इस लिंक टो सूगर, यह सब चीज़ में बरबाद नहीं करेंगे, तो यह सब चीज़े आप अच्छे से कबर करेंगे, और आगे बढ़ेंगे, डियने क्या होता है, डियने यह सब देख लिजे, डबुल हेलेक्स, डबुल हेलेक्स भी आप देख सकते हैं, यहां से क्वेस्टन पूछे जाने की संभावना डिफ्रेक्शन डाटा प्रोड्यूच बाई मियूरिस बिलकिन्स और रोजलीन फ्लेंक्लिन, परपोज दा वैरी सिंपल आप फेमस डबुल हेलेक्स, डबुल हेलेक्स मॉडल किस ने दिया था, यही क्वेस्टन पूछा जाता है, तो वाट्सन और क्रिक ने जेम्स यह क्य दूस्च थे क्या इन्होंने क्या दिया था? इन्होंने चा पाउलियोटये चेंज से हाई इस आउर्बेश फ्रीश रेटिस्टन और वैस्ट Yep Iarvyn का नाम है इरिविन चारगाफ साहम ने क्या किया था यह double standard DNA ratio between इन्होंने ratio चारगाफ एक बार तो question direct यही पूछ लिया था कि चारगाफ का आप क्या ratio बता दीजिए तो यह भी question पूछा गया है तो इसमें आपको यह question भी पूछ लेता है AT यह आप एकदम रट लिजी ATGC वैसे तो different band होता है एडिनीन के साथ थाइमीन गवानीन के साथ ATGC यहाँ जी गवानीन के साथ cytosin तो ऐसे आप लिख लिजी ATA AT मतलब इट जो होता जैसे गर बनता है ATGC यह देखिए ATGC ऐसे याद करिए ना यहाँ दो band यहाँ तीन band कभी तो question ऐसे पूछ लेगा कि गवानीनों cytosin के बाद कितनी band होता है hydrogen band तो तीन होते हैं यह देखिए दो band होता है एडिनीन और थाइमीन तो यहीं से question पूछता है कि ऐसे दे देता है 100% तो आपको मान के चलते हैं एक question आप लगाए होंगे बहुत बार लगवाए हों कि एडि थाइमीन भी 20% है क्योंकि इसके equal है ना देखिए एडिनीन अगर 20% है तो थाइमीन भी 20% है तो 100 मेंस से 40% निकाल देजिए 20% इधर 20% इधर बचेगा कितना 60% और आपका question में कह रहा है कि आपको cytosin बताना है या guanine बताना है अगर cytosin पूछ लेगा तो 60% का half कर देजि फिर आपको वहाँ पर सही करना है फिर हम नहीं बताएंगे फिर आपका ही जलवा वहाँ पर चलेगा तो आपको यह अच्छे से जब cover कर लेंगे तो यह सब चीज़े आपको आसानी से हो जाएंगी वहाँ पर तो चलिए next में देखते हैं और कहां से question पूछे गये हैं तो यह आप देख सकते हैं टू चैन है एंटी पारलेल में चलेगा तो यह सब कहानिया के चलेंगी थर्ड पॉइंट देखिए थर्ड पॉइंट से question एक बार पूछा गया था एडिनीन फार्म टू हाइड्रोजन यह देखिए जो मैंने भी बता दिया एडिनीन दो एडिनीन टू हाइड्रोजन बांड विथ थाइमीन एटी एटी दो बांड बना दिये ना एटी फिर उसके बाद फाम आपोजिट इस्टेंड वाइस वर्शा मतला आपोजिट होता है सिमिलरली गौनीन बांड किसके साथ बनाता है जी सी कितना बांड तीन बांड बनाता है जी सी सा बॉर्थ पॉइंट जो दिया गया है इसमें पूचा गया था कि यह दखे राइइड फैसं धीå पीच आप दा हेलिक्स जो हेलिक्स अभी बनाय गया है डबुल हेलिक्स से तो बना जाता नहीं है और इसका हेलिक्स का पीएच पोचा था तो 3.4 नैनो मीटर होता है और अगर यहीं पर बात किया जाए कि नैनो मीटर और अगर मीटर में बात किया जाएगा तो 10 के पाउर माइनस 9 मीटर तो यह चीज भी दिया गया है तो वहाँ पर आप देख सकते हैं next में चलेंगे next में ऊपर चलिएए यहां से देखेंगे कि कुई उन सा question पूछा गया यहां देखेज रेलिक्स बनाए गया और यहीं पे ये है यह क्या DNA double helix तो ये इसको आप देख सकते हैं यह देखिए DNA double helix का यह figure पूरा बनाए गया है अब इसमें चीजे पूछता है बार-बार question यहां से भी वनते हैं लेकिन थोड़ा सा वो level का आपर हो जाता है पूछता है कि diameter of helix helix का जो diameter होता है यह वाला part जो होता है इसका diameter कितना होता है तो 20 हें होता है यह question कूश लेता है कभी-कभी पूछता है कि जो 2 compare का distance कितना होता है जैस एड़निन और थाइमिन उसके जो complete turn जो होता है यह जैसे एक turn ले रहा है यहाँ से एक turn इसे लिए है इसके तर्ण के बीच की पूछता है कि कितना कम्प्लीट तर्न जब लेता है तो कितना एंग्ड स्टान का गेंधरन होता है तो 34 अगर मतलब दो कम्प्लीट नो हो जाता है तो अगर यहां पर लिख सकते हैं कि bestimmt IN tutte complete sos to complete घंड गम्प्लीट हो हो जाता है यहां से लेकर यहां तक तो उसका एंगे स्टावर को कितना होता है 20 फिर ऐससा कोईस्टलोह कितना निकले मेश्वों था ही होते हैंمة फूल अगर फूल टार्न लेंध कितना होता तर्टी फूर्टीन ही मम होता है यह सब को बार बार पूछा जाता है जो मैंने शुरू में ही बता दिया था तो उसको आप देख लीजिएगा यहां से समझ लीजिए Central डूगोमा यहां पर दिया गया Central डूगोमा question पूछता है first question यही पूछता है कि Central डूगोमा के इसने दिया था तो अगर एक option है तो क्रिक लगाएं यहां पर देखिए DNA से DNA का बनना क्या कहलाता है replication DNA से mRNA का बनना transcription और फिर उसके बाद mRNA से protein का बनना क्या कहलाता है translation तो यह पूरा protein का खेल होता है कि Central डूगोमा में यह भी कोष़िट पूछता है कि Central डूगोमा में final चीजह क्या बनती है final product क्या बनता है तो आप proteins लगाएंगे भाई क्या लगाएंगे proteins लगाएंगे तो चलिये next में हम लोग इसमें क्या Central डूगोमा मोनें की दिखा जाती हैं सेंटरल डूगोमा का मतलब क्या होता यह चीज है ऐसे चल गोमा6 शिये में टो क्या चीज हो रहा है इसमें जो जैनेटिक इंफार्मेशन टो मो explodes आएस विए सकते हैं कि सेंट्रल डूगोमा6 मशलन चीज है क्शिपा है चीजे क्या किए आई ओ यां information हो रहा है तो इसमें यह ही चीज़े चलती है यह आप चीज़े अच्छे से समझ लेंगे और next में आएंगे इसमें हम लोग क्या चीज़े और cover कर लेंगे यहां से देख लेंगे कि कोई question और यहां से बनता है कि नहीं तो तो packaging of DNA helix, इसमें packaging आप DNA helix में क्या चीज़े important हो जाती है, कोई चीजいきます यहाँ H1 Stone, H1 Stone, यहाँ पर सब चीज़े दी गई है तो इतना ज्यादा important है नहीं आपके level, मतलब BSC Nursing का72 ग्हाँ आक देने जा रहें तो थोड़ा सा हम लोग surface से ही पढ़ेंगे और चीज़े उतना समय है नहीं, तो important चीज़े हम लोग कबर कर लेंगे, फिर यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर प्रोकरियाट के बीच में आप देख लेंगे, प्रोकरियाट क्या होते हैं, यहाँ चीज़े थोड़ा सा देख लीजिए, first packaging DNA इसमें दिया गया होगा, प्रोकर प्रोकरियाट इकोलाई यहाँ पर दिया गया है, इकोलाई बैक्टिरिया, यहाँ पर DNA, to the not have defined nuclear, DNA not scattered, यह सब चीज़े आप देख लेंगे, निगेटिबली चार्ज, DNA हाँ, यह important है, DNA निगेटिब चार्ज होता है, DNA being negatively charged, तो यह आप देख लेंगे, कि DNA positive चार्ज होता है, कि निगेटिब तो negatively charged होता है, फिर उसके बाद आप बात करेंगे, यहाँ पर histone, eukaryat, arganin जो होते हैं, यह सब आप देख लेंगे, आक्टामर बनाता है, यह सब चीज़े देख लेंगे, यहाँ से चीज़े और क्या चीज़े important है, अगर कोई चीज़े important है, तो हमको वो कर लेंगे, यह important हो जाता है, eukromatin और heterokormatin के पहले आपको यह चीज़े लेनी चाहिए, eukromatin और heterokormatin, histone यहाँ पे देखिए, यह देख लीजिएगा, आप histone आक्टामर, यह histone आक्टामर क्या होता है, question direct पूछा जा सकता है, कि histone आक्टामर क्या होता है, तो histone आक्टाम आप आक्टामर, आप एट, unit of eight molecules उसमें आइड होते हैं, तो यह आप देख लीजिएगा, histone हो गया, histone आक्टामर, फिर उसके बाद एक word है, इसमें निकलियोसोम, अब निकलियोसोम क्या होता है, निकलियोसोम जो होता है, इसमें जो DNA, जैसे यह देखिए, यह हैलिक्स ज होता है, इसमें निकलियोसोम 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 होता ह है हिस्टोन जो पॉस्टिबली चार्ज आक्टामर है इसके ऊपर जो है निगेटिबली चार्ज डिन ने जो होता है यह क्या होता है यह लपेटा होता है मतलब वार्प होता है वार्प इसमें चीजे लिखी गई है यह लपेटा होता है उसी की स्ट्रक्चर को क्या इस पूरे structure को nucleosome बोलते हैं तो nucleosome में अगर पूछा जाएगा तो क्या होगा histone, histone vínky डिये ने हैं एक question पूछता है यहां पर कहीं लिखा होगा यहां पर यहां पर देखिए वो मुझे question याद रहा 2.2 जो मीटर्स होता है जो दिया गया होगा यहाँ पर चीजे कहीं पर दी होंगी, तो question आप लोग जब करेंगे तो 2 मीटर्स आता है कि length पूछता है कि typical mammalian cell में जो DNA का length होता है कितना होता है तो 2.2 मीटर length होता है, तो आप यह देखे यहां पे लिखा गया है यह देखे यहीं पे है वही तो चीजे मैं थोड़ा सा यह देखे comes out the approximate 2.2 meter of length यह 2.2 meter यह क्या है यह देखे यहां से आप देख सकते हैं if the length of DNA double helix of typical mammalian cell यही language देता है कि typical mammalian cells में double helix DNA की कितनी length होती है तो 2.2 meter आप देख सकते हैं next में आप यह देखेंगे इतना चीजे हो गया हाँ यह आप देख लीजी यहां पे eochromatin और heterochromatin जो दिया जाता है question यहां से पूछता है non-histone chromatin the typical nucleus some region chromatin loosely packed जो अगर chromosome loosely packed है यह देखिए stent light are referred to eochromatin eochromatin ऐसे hetero means गड़बड होता है heterochromatin क्या होती है आपको बस इतना ही जानना है heterochromatin और eochromatin तो eochromatin जो होती है यह eochromatin जो होती है यह क्या होती है यह transcriptionally जो active chromatin इसको बोला जा सकता active chromatin कौन पूछ लेगा कि active chromatin कौन सी होती है और कौन सी inactive protein होती है तो यह inactive heterochromatin को क्या बोलते है inactive यह देख सकते है inactive और active chromatin यह क्या है active chromatin c-h-r-o-m-a-t-i-n तो यह इतना हो गया next में आप देखिए search for genetic material यहाँ से आप search for genetic material में कुछ नाम यहाँ पे दिये गया है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं new clean का discover किसके द्वारा किया गया था एक बार यह देखिए new clean question पूछा जा सकता है कि new clean सब्द जो मेंडल जो हम लोग पढ़े थे तो वहाँ चीजे बात किये थे तो discoverts are new clean by miser यह देखिए miser यहाँ पे दिया गया है M-E-I-S-C-H-E-R miser फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए चीजे हो जाएंगी कुछ चीजे यहाँ पे जो चीजे important है हाँ यह question यह भी question पूछा जाता है transforming principle किसे ने दिया था यह देखिए यह question मैं zoom करता हूँ और यह question आपको दिखाता हूँ क्योंकि question यह important है question पूछा भी गया है तो यहाँ देखिए 1928 1928 यहाँ देखिए इस्टप्टो कोकस निमोनी जो Griffith साहब ने साइन्टिस्ट का नेम है यह स्रीज आप experiment experiment का एक स्रीज पूरा किये थे इस्टप्टो कोकस निमोनी bacterium responsible for pneumonia pneumonia के यह region में यह क्या किये थे experiment किये थे bitterness थे ना यह transformation जो bacteria होते हैं तो यह चीज है bitterness यह देखिए micro यह देखिए लिखा गया miraculus transformation in the bacteria तो आपको क्या याद करना है आपको याद करना है कि जो Griffith साहमने थे वो किस bacteria पर work किये थे स्टप्टो कोकस निमोनी पर बस इतना याद करना है फिर उसके बाद आप नीचे आएंगे स्टप्टो कोकस निमोनी हो गया yes strand यह तो strand की बात हो रही है yes strand injected mice Griffith ने एक और question पूछता है कि Griffith ने किस पर काम किया था तो यह जानने के लिए निमोनीया का experiment जो किये थे वो mice के उपर किये थे तो यहाँ चीजे आप देखेंगे पढ़ेंगे तो यह सब चीजे यह देखिए mice infected था पहली बार उन्होंने क्या किया था strand लगा था निमोनीया का strand उनके पास था पहले yes strand लगा फिर inject to mice किया फिर mice die हो गया फिर उसके बाद yes r strand लगा तो यह सब चीजे उसमें बताई गई है यह सब चीजे मैं करा चुका हूँ बहुत सांदार करा हूँ तो link provide करूँगा उसको आप देखना समय मत बरबाद करिए समय अभी तो है नहीं किसी के पास नहीं आपके पास नहीं मेरे पास तो चलिए जितनी चीजे important है उतनी चीजे कराई जा रही है तो उतनी चीजे आप लोग अच्छे से देख सकते हैं next में यहाँ पर देखेंगे genetic material in DNA genetic material in DNA के बारे में तो मैंने शुरू में ही बता दिया था तो वो आप देख लेंगे next में यहाँ पर एक genetic material में यह देखे genetic material यह देखे एक scientist का name दिया गया है Alfred Harsa and Martha Chase दिया गया Alfred Harsa and Martha Chase क्या किये थे DNA genetic material की इन्होंने experiment किया था equivalent proof DNA is the genetic material ऐसे question पूछेगा कि DNA genetic material होता है यह किसने proof किया था तो आप लगाएंगे Alfred Harsa and Martha Chase ने किया था तो यह तीन scientist आप जान सकते हैं Alfred Harsa and Martha Chase worked with the viruses that affect bacteria called bacteria phase में bacteria phase के उपर इन्होंने work किया था तो वो चीज हो जाएंगी यह bacteria phase दिया गया है यहाँ पर कुछ चीजे दिया गयी है next में हम लोग क्या चीजे cover करेंगे next में देखिए properties of genetic material DNA virus versus RNA तो यह देख लेंगे फिर यहाँ पर genetic की कुछ दिया गया है तो यहाँ पर यह देख लिजिए यहाँ पर यह चीजे दी गई है जो यह experiment था यह किसका experiment था हर से change experiment यहाँ पर दिया गया है तो question यहाँ से question बनता है कि DNA इजे genetic material यह किसने proof किया था तो यह हर से change experiment हर से सामने यह किया था हर से and change experiment फिर उसके बाद यहाँ पर देखेंगे यहाँ चीजे क्या दी गई है यहाँ चीजे आप नीचे आएंगे तो कुछ properties भी दी गई है property यहाँ genetic material DNA versus RNA DNA के बारे में कुछ दिया गया है यहाँ हर से experiment वही चीजे इसे यहाँ सब चीजे लिखी गई है लेकिन हाँ यहाँ चीजे एक बार और पढ़ लेजिए यह देखिए यहाँ molecule that can act genetic material must fulfill the following criteria जो genetic material होते हैं question पूछा जा सकता जो genetic material होते हैं वो कौन से क्या कौन से fulfill करते हैं कौन क्या क्राइटेरिया फुल करते हैं तो genetic material क्या होना चाहिए जो genetic material जैसे DNA है RNA भी होता है तो वो देखिए should be able to generate its replica मतलब genetic material के अंदर replication के replication का छंता पाई जानी मतलब होना चाहिए replication तो DNA के पूछेगा DNA genetic material जो होता है genetic material तो होता है लेकिन क्या criteria fulfill होता है तो replication properties उसमें होती है और वो के chemically and structurally क्या होते हैं stable होते हैं और फिर उसके बाद उसमें mutation जो होता है एकदम slow change होता है इतना नहीं है कि mutation होगा लेकिन fast नहीं होगा slow होगा ये देखिए should be able express itself वो अपने आपको खुद express कर सकते हैं Mendelian character के अंदर Mendelian character के अंदर तो ये चार properties होती है किसका genetic material की fulfill करता है criteria क्या-क्या genetic material replication की power होती है और structurally chemically stable होते हैं mutation होता है लेकिन slow होता है slow फिर उसके बाद यहाँ पे Mendelian character क्या होता है express कर सकते हैं फिर उसके बाद इसमें चीज़े आप नीचे आएंगे जो question पूछा जाएगा हम लोग वही चीज़े देख रहे हैं जादा चीज़े और चीज़े नहीं कर रहे हैं फिर यहाँ से देखे बोथ यहाँ पे देखे बोथ दिया गया है कि बोथ DNA and RNA are able to mutate चेंज होते हैं fact RNA being unstable RNA जो होता है ribose nucleic acid जो होता है more mutation मतलब इनमें अधिक क्या होते हैं changes होते हैं ज्यादा mutation इसमें होता है RNA being unstable क्योंकि यह unstable mutate यह faster मतलब अगर question पूछा जाए किसमें mutation की rate जो होती हो अधिक होती है तो RNA में होती है यह देखे RNA जो होता है वो virus में क्या होता है genome and having shorter life spawn होता है mutant and evolve faster क्योंकि virus में क्या इनका virus का life spawn कम होता है तब इतो RNA में genetic इनका जो mutation power होता हो faster होता है यह सब चीज़े यहाँ पे दिया गया है RNA किसको directly code करता है synthesis हाब protein को hence can as express character यह सब चीज़े यहाँ पे दी गई है फिर यहाँ पे चीज़े यह दिया गया है both RNA and DNA can functions दोनों जो यह RNA और जो DNA है ना दोनों genetic material के रूब में काम कर सकते हैं but stability तो DNA की अधिक होती है ना यह भी आप को पता होना चाहिए यहाँ पे दिया गया है both DNA and RNA can RNA and DNA question मैंने शुरू में बता दिया था कि RNA and DNA दोनों genetic material होता है लेकिन अगर mostly पूछेगा तो DNA आप लगाएंगे both देगा तो दोनों बोथ वाला लगा देंगे देखिए but DNA being more stable लेकिन DNA जो होता है more stable होता है preferred for strong genetic information provide करता है for the transmission of genetic information RNA is better तो यह आप देख सकते हैं अगर पूछेगा information के लिए कौन सा better है तो information तो RNA ही better है कि transmission करता है ज्यादा important होता है क्योंकि RNA के type भी होते हैं tRNA, mRNA, sRNA वो सब RNA की better होते हैं इसलिए तो चलिए अब RNA word के बारे में पढ़ते हैं can act catalyst का काम करता है अगर question यह पूछ लेगी RNA, DNA में कौन catalyst का काम करता है catalyst मतलग काटने का काम करता है catalyst का काम करता है तो RNA ही करता है तो इसमें देख लेंगे तो चलिए यहाँ पे चीजे कुछ देख लेंगे यहाँ पे अगर कुछ चीजे मिलेंगी जहां से question पूछे जाते हैं यह देखिए यहां से एक point पढ़ लिजिए RNA वाजदा first genetic material first genetic material कौन है तो RNA ही लगाएंगे भाई अगर डारेक्ट question पूछेगा कौन है जो first genetic material है तो RNA is enough इसमें देख लिएंगे now enough evidence to suggest that essential process तो यह सब चीज़े आप देख लेंगे यहां पर चीज़े metabolism translation और splicing तीन step चलती है वाई कौन कौन सी essential जो there are enough evidence to suggest that essential life process में essential life process में तीन process metabolism चलती है translation चलेगा metabolism चलेगी तभी तो शरीर की सभी चीज़े के इनिजम है वो सही रहेगा temperature सभी चीज, respiration, pulse rate सब कुछ चीज़े metabolism मची रहेगा तभी चीज़े चलेगा फिर उसके बाद translation भी चलेगा translation चलेगा तो protein बनेंगी फिर उसके बाद splicing चलेगा removal चीज़े चलती है splicing क्या होता कोई चीज रिमूब करना हटाना तो यह चीज हो जाता है अब question direct पुछ जाता है कि splicing का मतलब क्या होता है removal होता है evolve around the RNA RNA used to act as genetic material as well as catalyst देखिए question यह बन सकता है कि RNA जो है वो किस की तरह act करता है genetic material की तरह और as well as catalyst की तरह भी कर सकता है there are some important biochemical reaction living system that are catalyzed by RNA catalyzed not by protein enzyme यह सब चीज़े यहां पर दी गई है तो यह सब चीज़े आप देख लेंगे फिर उसके बाद यह point आप देख लेंगे DNA यह वाला therefore DNA has evolved from RNA DNA जो होता है वो कहां से evolved हुआ RNA से with chemical modification की वज़ा से make more stable और more stable भी DNA ही है next में यहां पर DNA being double standard and having complementary standard further is registered change by evolving process pair यह सब चीज़े दी गई है यहां पर देखेंगे replication replication मैंने बता दिया था replication क्या होता है DNA से DNA का बनना वाई replication होता है अगर इसको replication बोल दो या फिर इसको duplication भी बोला जा सकता है duplication भी बोला जा सकता तो इसको ब्रेकट में आप लिख सकते है replication या duplication लिख सकते है एक बार तो question पूछा गया था कि duplication replication कि स्फेज में चलती है यह स्फेज में चलती है यह भी question पूछा गया है जब आप cell division पढ़ेंगे अब cell division मैं तो बहुत जानदार पढ़ाया हूँ न तो cell division जाएंगे question लगाएंगे सब कुछ clear होगा करना आपको है काफे student कहते हैं यह सर करा दीजिए वो सर करा दीजिए तो आप comment कर दीजिए comment में आपका काम है comment करना मेरा काम है कराना अगर आप comment करते हैं सर यह चीज करा दीजिए और मुझे लगता है कि यह important कराना और यह कहां से question आएंगे और इस topic को मैं अभी तक कबर नहीं किया हूँ तो 100% मैं उसको कराऊंगा लेकिन अगर मैं उसको बहुत सांदार करा चुका हूँ तो आपको जाके करनी है चैनल पे जाईए प्लेलिस्ट में जाईए वीडियो रिवाइज करिए मिलेंगी वो सब चीजे तो वो डिपेंड करता है कि आप कितना कर रहे हैं मैं तो 100% करा दिया हूँ एकदम जोरदार हो सांदार करा दिया हूँ यहां से देखिए यहां से कोईशन भी पूछा जाता है यहां से यहां से यहां से यहां चीजे यहां चीजे काफिंग माकैनिज जनेटिंग मैट्रियल वाट्सन हां यहां चीज वाट्सन एंड किरिक पूछा जाता है वाट्सन एंड किरिक यह देखिए वाट्सन एंड कि लिक तो मैंने बताए दिया था वार्टसन और क्रिक के बारे में नेक्स्ट में आएंगे semi conservative यह दिया गया है semi conservative, semi conservative क्या होता है इसमें एक strand जो new strand और एक strand पुराना होता है semi conservative DNA replication जब चलती है तो वो सब चीजे हो जाएंगे फिर उसके बाद यहां पे आएंगे यह जो दिया नहीं गया यह सब बनाये गया यह semi सेमी कंजर्वेटिव माड़ाली वार्टसन क्रिक का कोश्चन पूछ लेगा वार्टसन और क्रिक सेमी कंजर्वेटिव रिप्लिकेशन दिये थे तो हाँ तो इसमें सेमी कंजर्वेटिव में क्या होता है एक स्ट्रेंड जो नया होता है एक स्ट्रेंड पुराना होता है और में क्या होता पार्शियल अपना काम चलता रहता है नेक्स्ट में एक्सपेरिमेंट प्रूब करके कुछ यहाँ पिर दिया गया है experiment प्रूब के बारे में देख लेंगे यहाँ पर एको लाई की बात करेगा सत्यापित किया गया है कि DNA replicate semi-conservatively कि DNA जो होगा DNA का replication जो होता है semi-conservatively होता है यह चीज हो जाएगा फिर उसके बाद यहाँ पर proof भी किये थे scientist कुछ scientist लगे रहे और proof किये कि क्या proof किये थे यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ देखिए मैथ्यू मिसल्चन यह scientist के नेम है मैथ्यू मिसल्चन फ्रेंकिल्स इस्थाल परफाम्दा फालोविंग इस्पेरिमेंट नाइंटीन फिप्टीन एट में तो E.C.O.I. के ऊपर इन्होंने काम किया था gravitational force वहाँ पर जो था नहीं वो E.C.O.I. के ऊपर लेंगे अच्छे से फिर यहाँ पर आएंगे यहाँ चीजे आप देख लेंगे कि क्या radioactive यहाँ इन फिप्टीन इन फिप्टीन दिया गया है फिर इन फॉर्टीन दिया गया है तो यहाँ पर radioactive isotope कुछ लिए गये थे molecule के difference को करने के लिए देख लेंगे तो वो सब चीजे देख लेंगे next में यहाँ आएंगे नीचे स्क्रोल करेंगे नीचे स्क्रोल करते चलेंगे यह जो experiment था इसके experiment के बारे में यहाँ चीजे देख लेंगे मिसल्सन और स्थाल experiment ही था जो यह centrifugation कराए गया था separation करने के लिए DNA को अलग करने के लिए centrifug कराए गया था तो उसमें hybrid और यह 14 यह देखिए hybrid बनाए गया है यह 14 यह 15 hybrid और एक light है light वाला कितना है यह 14 वाला है और हाइवी वाला जो है hybrid जो है यह hybrid तो hybrid में 14 और 15 दोनों होंगे हाइवी वाला यह question पूछा जा सकता है कि N15 वाला हाइवी होता है भारी होता है कि कौन सा तो यह देखिए जिसमें दोनों हैगा 14-15 वो hybrid रहेगा जो 15 यह 15 वाला रहेगा उसमें हाइवी उसको बोलेंगे जो N14 वाला रहेगा उसको light बोलेंगे यह experiment कराए थे तो उसमें एक किलियर हुआ था DNA DNA का ratio आया था 1-1 का ratio जो आया था वो तो next में चलिए next में हम लोग करते हैं जो चीजें important है उसको कर लेंगे नहीं तो ज्यादा समय हो जाएगा तो video को skip करेंगे student को तो एक minute में सब कुछ चाहिए एक minute में सब कुछ खेल चाहिए भाई ज्यादा समय नहीं चाहिए सब को एक video मिल जाए बस उसरी से selection हो जाए ऐसा कोई video है तो मुझे भी चाहिए यार मेरा भी selection होना चाहिए nursing officer में लेकिन क्या करें रातों दिन लगे हुए जोड़ता है एक दूसरे को तो genetic gums जिसको बोल सकते हैं देखिए discontinuous synthesized fragment or later joint कि इसके दोरा किया जाता तो एक enzyme होता है DNA ligage यह बस इतना ही आपको इसमें पढ़ना है कि DNA ligage क्या होता है किसी को जोड़ने का काम करता है 5B cube का काम करता है लेकिन यह genetics में स्रिफ काम करता है genetic DNA ligage है genetics gums है जिसको गोद बोलते हैं जिसको चिपकाने का काम होता है तो वह आप देख लिजिएगा वह एक ही question बनता है वहाँ से transcription बस देख लिजिए transcription क्या होता है transcription ज़्यादा कुछ होता नहीं है बस आपको यह transcription बस इतना पता होना चाहिए कि यह देखिए process आप copying genetic information from one instant DNA into RNA में जब change होता है ना जब DNA किस में change होता है RNA में बस उसी को बस transcription बोलते हैं बस इतना ही आपको जानना है कि DNA से RNA जब बनता है तो उसी को transcription बोलते हैं यहाँ पर replication दिया गया है तो यह replication भी आप देख सकते हैं transcription तो यह transcription है यहाँ यहाँ इसे लिख लीजीए यह एक figure बनाया गया है, यहां देखें, discontinuous माइनर में चीजे चलती हैं, तो वो भी आप देख लीजिए, यह देखिए, अब इसमें चीजे क्या समझ पाएंगे, इसमें चीजे समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं, यहां कुछ चीजे जो चीज दिया गया है, यहां template बनाया गया है, देखें, template DNA, जो parental stand बनाया गया है, parental stand है, parental stand, question पुछा जा सकता, जो parental stand है, वो कहां से कहां तक चलती है, तो 3 is to 5 direction में चलती है, तो यह parental stand है, यहां पर देखें, discontinuous synthesis हो रही है, तो यहां से देखिए, continuous के form में चल रहा है, continuous 3 is to 5 के direction में चल ला है, फिर यहां तो इसी को तो जो discontinuous ये fragment होता है ना इसी तो ओका जाकी fragment भी बोलता है ओका जाकी fragment ओका जाकी fragment अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे O, O, K, A, Oka, Z, A, K, I, Oka जाकी, Oka जाकी segment होता है E, S, E, G, S, E, G, M, E, N, T, Oka जाकी segment होता है ये discontinuous जो minor में चलता है तो चलिए Oka जाकी segment आप लोग देख लिजिए 5 is to 3 direction में चलता है replication किस type का होता है y shape का होता है y shape inverted होता है ये सब चीज़े हम लोग देख लेंगे next में हम लोग क्या चीज़े और देख लें जो चीज़े important है transcription unit हाँ question direct कुछेगा भाई transcription unit में क्या क्या चीज़े क्या क्या चीज transcription में involved होती है तो DNA का वह part होता है transcription unit क्या है DNA का वह part होता है जो transcription में involved होता है वही होता है transcription unit जो क्या होता है DNA का वही part होता है जो transcription में involved हो वही transcription unit है तो unit वही है transcription unit अब उसमें कुछ है transcription यहां पर दिया गया transcription unit DNA is defined primarily by the three region तो direct question पूछ लेगा कि transcription unit में क्या क्या चीज़े होती है तो एक promoter होता है three region होती है एक promoter region होता है एक structural gene होती है terminator होता है और fourth option कुछ बना देगा कुछ देदेगा कि एक gene होती है या फिर एक regulatory gene देदेगा फिर तो regulatory gene वही option लगाएंगे तो यह तीन चीज़ होती है transcription unit में तो यह आप अच्छे से देख लेंगे promoter को P से आप सो कर सकते हैं P से और structural gene को ES से सो करते हैं terminator से T सो कर सकते हैं PST present होता है किस में transcription unit में नेक्स में आप आईए नेक्स में चलते हैं कुछ और चीज़े देख सकते हैं अगर यहां चीज़े important होंगी तो मैं बता ही दूँगा यहां हाँ यह जो template stand or coding stand यहां से question बनता है वो बहुत सांदर question होता है अगर समझेंगे नहीं तो question गलत कर जाएंगे उसका मैं बहुत सांदर कराया हूँ जो link provide कर दूँगा वो link आप देख लेंगे सब कुछ चीज़े यहां clear हो जाएंगी ऐसा कुछ नहीं है कि जो clear नहीं होगा यहां देखिए एक promoter है यहां पे एक structural gene है और यहां के एक template बन जाती है और एक coding stand बनाए गया coding stand 5-3 direction में चलती है 5-3 direction में और coding stand को non template stand भी बोला जाता है और यह MRN के समान होती है तो यह सब चीजे इस में पढ़ेंगे सब चीजे में बताया हूँ तो सब चीजे हो जाएंगी question जहां से पूछा जाएगा वो तनी चीजे हम लोग करेंगे इकजान और इंटरान क्या होता है इकजान को काट के हटा दिया जाता है इंटरान को जोड दिया जाता है दी coding sequence और express sequence और defined इकजान यह देखिए इकजान क्या होता है यहां देखिए exeans are set to be those sequence appear in the mature and process RNA exeans are interpreted by intron intron are interviewing sequences do not appear in the mature and process RNA जो mature RNA होती है उसमें intron नहीं होता है intron हट जाता है यह further complicated the term gene यही सब चीजे इसमें लिखी गई हैं तो यह यह अच्छे से देख लेंगे यह क्या होता है यह protein coding होती है अब इसमें question पूछता है कि किसको हटा के निकालते हैं तो यह आएगे चीज और कुछ वह जाएंगे तह यहां पर ठीक है ट्रांस्क्रिप्षन क्या होता वाई DNA से MRNA का बनना ट्रांस्क्रिप्षन ही होता है ट्रांस्क्रिप्षन में तीन फेज चलती है इनिस्येशन इलांगेशन और ट्रमिनेशन यह देख सकते हैं यहाँ पर चीजे दिया गया है नीचे आएंगे process of transcription in bacteria 歲 by bacteria में अगर transcription चलेगा तो उसमें three phase चलती है number 1 initiation चलता है initiation में क्या होता है इसमें सिग्मा जो फैक्टर होता है, सिग्मा फैक्टर यही होता है, सिग्मा फैक्टर का काम क्या हो, यही तो RNA के, RNA के सिंतेसि, क्या RNA जो आसिंतेसि जो ट्रांस्क्रिप्शन होती है, यहीं सो तो क्या करता है, स्टार्ट करता है, इनिसियेटर फैक्टर होता है सिग्मा, इ देखिए सिमा फैक्टर यहां पे अलग हो गया है यहां अलग हो जाएगा फिर यहां पे देखेंगे transcription में 3 process होती है nucleus में चलती है eukaryat के nucleus एकर bacteria की बात कर रहा है तो bacteria की बात तो prokaryat की बात हो जाएगा लेकिन termination जो RNA चलता है वो आप देख लेंगे nucleus में चलती है 3 process DNA dependent RNA polymerase enzyme जो इसमें help करते हैं next में आप देख सकते हैं जो important है वो चीज़े और आप देख लेंगे एक एक बार ऐसे देखे रहेंगे न तो question वो ही देखे termination, initiation, termination सब वो ही चीज़े दिया गया है तो यहाँ देखिए splicing भी दिया गया है यह आप देख सकते हैं एक eukaryat में जो transcription चलती है वो चीज eukaryat के यह nucleus में चलती है transcription क्योंकि यह देखिए यहाँ पर eukaryat transcription चल लगी है यह आप process देख सकते हैं इसमें क्या होता है इसमें देखिए कुछ यहाँ से शुरू हुआ इंटरान है, इंटरान को काटके यहाँ देखिए, इंटरान यहाँ लगा हुआ इंटरान को काटके अटा देते हैं फिर उसके बाद एक जान देखिए, एक जान तो रहेगा ही पूरे एक जान ही आजाते हैं एक ही color के आजाते हैं इंटरान को काटके remove कर दिया गया है तो फिर poly इसमें क्या किया जाता है यह देखिए, यहाँ polyadenylation किया जाता है polyadenylation किया जाता है mRNA पर किया जाता है next पर यहाँ पर और चीजे क्या चीजे और clear करनी है हम लोग को यह trailing word genetic code के बारे में थोड़ा सा इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ चीजे important हो जाती है क्या चीजे important हो जाती हैं transcription के किसके tRNA, 5SRNA और SNRNA SNRNA का नाम क्या होता है smart nuclear RNA उसको बोलते हैं फिर उसके बाद third तो हम बात कर लिए second यह देखिए transcription किसको mRNA से निकला होता है heteronucleus RNA echnRNA का नाम होता है heteronucleus RNA heterogeneous nuclear RNA यह चीज हो जाएगा फिर यहाँ पर tapping और tailing यह सब चीजें यहाँ पर दी गई है splicing भी दिया गया है यहाँ देख सकते हैं entron are non-functional hence it is subjected to process car splicing splicing मतलब add कर दिया जाता है for the entron को क्या कर दिया जाता है remove कर दिया जाता है और exam को क्या कर दिया जाता है jord दिया जाता है jordता कौन है एक gumps मैंने बता ही है DNA ligase जो बता है था trailing piping कर दिया था trailing end पर 2-300 यह देखिए residue उसके adenolated residue बच्टे है फिर यहाँ पर चीजे question एक question और पूछता है कि कुछ scientist के name देता है genetic code में यहाँ पर चीजे important हो जाती है कि genetic code में क्या क्या RNA artificial के respect में क्या किये थे जैसे खुराना साहब थे खुराना scientist थे तीन खुराना थे गोबिंद खुराना यह देखिए दिया गया है गोबिंद खुराना गोबिंद खुराना वाज गोबिंद खुराना वाज instrumental synthesis RNA molecule defined combination basis हाँ homo polymers यही तो important हाँ homo polymers and copolymers तो खुराना साहब ने क्या किया था खुराना साहब ने RNA RNA gene के ऊपर काम किया था यह देखिए RNA molecule के ऊपर work किया था तो फिर उसके बाद अगर गयमो एक गयमो scientist भी थे लिख सकते हैं आप G-A-M-O गयमो गयमो क्या थे यह codon लिख लिख लिजिए s-s-c-o-d-o-n codon nucleotide का जो तीन nucleotide के codon होने चाहिए इन्होंने बताया था कि इन्होंने बताया था codon जो हाँ वो कैसे होने चाहिए triplet के फार्म में होने चाहिए triplet t-r-i-p-l-e-t यही चीज इन्होंने बताया था थिरी नुकलियोटाइट का ट्रिपलेट के फार्म में होना चाहिए कोडान बस इतना ही जाने है गयमो कहीं पर आये गयमो मतलब कोडान आपको पता होना चाहिए खुराना मैंने बता दिया आरं ने आपता होना चाहिए तो यहूज हो को सा यह प्लीज लाइक है बढ़िए चलिए लाइक करके आप लोग आगे बढ़िए यहां पर देखिए लाइक करना और share करना compulsory है अगर स्फिरी में सब कुछ चीजे में provide कर रहा हूँ कोई charge तो नहीं लिया हूँ न तो बस चलिए next year से जो भी होगा अपने भाई बंद जो आएंगे next year से भयाना की इस बार selection हो जाए nursing officer में फिर आपके team बनेगी मेरी team बनेगी सभी लोग मेहनत करके हर एक exam को simple बनाएंगे और आसानी से selection दिलाएंगे सभी student का तो चलिए कुछ codans के बारे में भी जान लेगते हैं कि codans को क्या चीजे comfortable इंसको बनाती है codans क्या codans के कुछ character होते हैं तो देखिए codans क्या होता है codans यहां से question पूछे जाते हैं कि codans क्या होते हैं codans triplet के रूप में होते हैं question भी पूछा जाता कि 61 codans होते हैं जो code करते हैं amino acid लेकिन 3 codans ऐसे codans होते हैं not code for amino acid मतलब 61 में से 3 codans ऐसे होते हैं 61 kodans code for amino acid, 61 kodans तो ऐसे होते हैं कि जो amino acid को code करते हैं, लेकिन 3 kodans ऐसे भी होते हैं, जो amino acid को code नहीं करते हैं, वो क्या करते हैं, अभी आगे चलिए, हैं सद्धे R function stop kodans, उनका काम क्या होता है, वो kodans को stop करते हैं, या फिर kodans को शुरू करते हैं, आगे देखिए, one kodans code for only one, हाँ, kodans के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो 61 kodans amino acid को code करते हैं, 3 kodans ऐसे होते हैं, जो codes नहीं करते हैं, ये एक चीज हो गया, दूसरा point देखिए, kodans जो होते हैं, kodans जो होते हैं, क्या होते हैं, kodans ये देखिए, ये one kodans code for only one amino acid, अगर एक kodan code कर रहा है, केवल एक amino acid को, तो ऐसे kodans को बोलते हैं, unambiguous या specific, question पूछा जाता है, ये language बहुत जवरदर्सता है, अगर एक kodan है, और वो code कर रहा है, केवल एक amino acid को, तो उसको unambiguous बोलते हैं, unambiguous means होता है, unambiguous मतलब होता है, asbest होता है, asbest बोल दीजिए, clear बोल दीजिए, मतलब no doubt, कोई doubt नहीं है, मतलब कि एक ही को ये स्रिफ कोड करेगा, कोई doubt नहीं है, specific मतलब हर जगा मतलब specific होता ही है, और कुछ amino acid are coded by, लेकिन कुछ amino acid होते हैं, वो code होते हैं, किसके दोरा, more than one codon, एक codon के अधिक से code होने वाले amino acid को, hence code, ऐसे code को degenerate codon बोलते हैं, अगर एक codon है, वो एक से ज़ादा amino acid को code कर रहा है, तो उसको degenerate बोलते हैं, degenerate बोलते हैं, हीन पुरूस हो गए, जैसे हीन पुरूस होते रही हैं, नीच जो minimize the effect करते हैं, वो ही, हीन पुरूस ऐसे आप याद कर सचते हैं, कि एक अधी amino acid को code करेंगे, तो ऐसे codon को degenerate बोलते हैं, तो यह दो तीन language आप देख लीजिएगा, यहाँ से question पूछेगा हैं, तो मैं बता ही दिया, फिर उसके बाद codons जो होते हैं, रीड करते हैं, हमारे नहीं continuous fashion में code करना चाहिए उनको, और कोई कामा, no punctuation, कोई कामा नहीं छोड़ना चाहिए, कोई बेस छोड़ना नहीं चाहिए, मतलब कोई कामा नहीं होना चाहिए, हर एक बेस को read करना चाहिए, यह codons के function है, फिर दे पूछा जा सकता है, कि यू, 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 जो code होगा है, यह किसको code करता है, यह फेनिन, एलिन, को code करता है, और फेनिन, एलिन, को सो किया जाता है, PHE से, some exception to the rule have been found in mitochondria codons and some protozoans, कुछ जो exception है, जो code करते हैं, mitochondria के case में and protozoans के case में, तो वो codon, जो mitochondria में, कुछ amino acid जो होते हैं, वो protein को code करने लगते हैं, तो वो सब चीज़े हम लोग आगे देखेंगे, यह देखें, यह भी question खूब, question बार पूछा जाता है, कि AUG क्या होता है, AUG के दो function होते हैं, AUG कितने function होते हैं, दो function होता है, द दो function कौन है, एक coding का है, एक initiator का है, तो दो code आ, AUG, AUG याद कर लिजिएगा, दो function काम होते हैं, तो यह सब चीज़े हम लोग cover किये, यहाँ पे थोड़ा सा चीज़े आप देख लिजिएगा, SQL Cell Anemia के बारे में दिया गया है, तो यहाँ पे आप देख लिजिएगा, यह आ यहाँ ने बता दिया, Translation are refer to process polymerization of amino acid to polypeptide, यह सब Translation polypeptide, polypeptide क्या होती है, प्रोटीन होती है, sequence of amino acid defined sequence based of mRNA, यह mRNA से जब protein बन जाती है, तो वह है Translation, बस इतना है जानी है, Translation होता क्या है, और तो यह बहुत ज्यादा, यह सब चीज़े बनाई गई है, यहाँ पे देख सक peptide chain भी दिया गया है, यहाँ कुछ amino acid दिया गया है, यह आप देख सकते हैं, यहाँ राइबोसोम, राइबोसोम पे ही protein बनती है, यहाँ mRNA दिया गया है, यही से 5 direction, यही से start होता है, और यहाँ 3 end पे आके stop हो जाता है, तो यह सब चीज़े देख लेंगे, Translation, Translation पूछता ह किस direction से किस direction में चलती है, तो 5 direction से 3 direction कि तरफ चलती है, यहाँ पे cellular factory कुछ दिया गया होगा, यहाँ चीज़े देख संकते हैं, cellular factory responsible for synthesis of protein, protein के बनने को ही translation कहा जाता है, Translation के mechanism दिखाई गई है, राइबोसों में, राइबोसों में, राइबोसों में, राइबोसों में, राइबोसों कंसिस्ट आप structure, RNA and T, different protein, यह सब चीज़े हो जाएंगी, next में यहाँ पर देखिए, UTR, UTR का full farm आपको तो पता होना चाहिए, यह देखिए, untranslated region उसको बोलते हैं, जहाँ पर translation region नहीं होती है, कोई translation उस position पर नहीं होती है, तो वो सब चीज़े देख लेंगे, untranslated region हो जाएगा, फिर regulatory gene expression के बारे में देख लेंगे, यहाँ regulatory gene expression से कोई question इतना है नहीं कि बनेगा, जो बनेगा, वो चीज़े देख लेंगे, फिर उसके बाद यहाँ lack operon, हाँ, एक है human genome project, finger, ऐसे कुछ चीज़े हैं, देखिए, lack operon के बारे में देख लीजे, जहाँ पे कुछ gene और कुछ lactose का complication होता है, कुछ चीज़े बनती है, वहाँ पे lack operon का एक पूरा model ही है, यहाँ पे lack operon के model में आपको क्या चीज़े, आपको जाननी है, भाई, यह चीज़े तो मैं बहुत अच्छे सांदार बढ़ाया हूँ, व फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यह चीज़े यहाँ दिया गया है, यह regulatory gene, आई यहीं से शुरू होता है, पर्मोटर gene होता है, यह operator gene होती है, जो ओ दिया गया है, यह तीन structural gene दिया गया है, यहाँ पे देखिए, ऐसे चल रहा है, यहाँ पे absence of inducer, absence है, inducer क मिल जाता है, जब यह inducer जाके इससे एड होता है, तो इसको positive feedback हो जाती है, फिर यहां पर देखिए लाइक लाइक से मतलब लैक्टोज ही होता है फिर यहां से देखिए बीटा गलेक्टोसाइड एज एड़ होता है तो जड़ से जड़ जीन से बीटा गलेक्टोसाइड एड़ होता है बीटा गलेक्टोसाइड एड़ होता है बीटा गलेक्टोसाइड यह क्या करता है लैक्टोज को तोड़ता है किसमें गलेक्टोज गलेक्टोज और ग्लुकोज में तोड़ देता है फिर देखिए परमेज किसको कोड करता है यह जीन को परमेज करता है अब परमेज क्या करता है यह लैक्टोज को ट्रांसपोर्ट कर देता है ट्रांसपोर्ट होता है तो ऐसे करके इसमें क्या होता है इसमें लाइक ओपेरान में यह सिस्टम चलती रहती है इसमें एक इसमें बस इतना ही आपको याद करना है कि इसमें कितने regulatory gene होते हैं, एक regulatory gene होता है, लाइक ओपरान में आप ऐसे लिख सकते हैं, कि one regulatory gene, R, E, G, U, L, A, L, A, T, O, R, Y, regulatory gene होती है, कितनी regulatory gene होती है, एक और three structural gene होती है, three, S, T, R, U, T, U, R, A, L, structural gene कितनी होती है, ये तीन होती है, और एक regulatory gene होती है, तो ये सब चीजे आप अच्छे से कवर कर लेंगे, फिर lactose, lactose बन जाएगा, जो भी रहेगा, human genome project के बारे में थोड़ा सकुछ चीजे देख लेते हैं, अगर देखना होगा, तो आप human genome project के बारे में देख लेंगे, जब question करेंगे, तो वहाँ चीजे और clear हो जाएंगी, human genome project एक question यही पूछता है, एक question बार बार बुनता है, human genome project कब launch किया गया था, तो 1990 में launch हुआ था, और उसके 13 साल उसको लग गये थे, किसमें? 15 साल, 13 साल लग गये थे, 2003 में जाके complete हुआ था, तो question पूछता Human Genome Project कब complete हो गया था तो 2003 में यह complete हो गया था तो यह सब चीजे आप देख लेंगे यहाँ पर चीजे Human Genome Project के क्या-क्या goal थे क्या यह Mega Project होता है छोटा की बड़ा तो यह Mega Project होता है यह आप देख लेंगे फिर इसमें कितने base pair involved होते हैं तो यह देख लेंगे 3 into 10 के power 9 base pair Human Genome Project इसमें इनुमालव होते हैं काफी पैसा भी खर्च हुआ था EOS 3 per base pair काफी बड़ा प्रोजेक्ट था तो पैसा तो खर्च ही हुआ होगा Human Genome Project इसमें Rapid Development in New Bioinformatics यह देखिए दिया गया है Human Genome Project was closely associated जुड़ा होता with the rapid development of new area in biology called Bioinformatics Human Genome Project के कुछ गोल थे कुछ लच्छ थे यह आप लच्छ पढ़ लीजिए यहीं से अगर question पूछना होगा तो Human Genome Project से कब यह खोजा गया था कब complete हुआ था कब launch हुआ था यह तो मैंने बता ही दिया Human Genome Project के कुछ लच्छ गोल थे यह आप गोल आप पढ़ लेंगे 20,000 से 25,000 यह Gene Human DNA इसमें इनवाल थे यहाँ 25 की जगाँ 30 भी आप कर सकते हैं 20 से 30,000 Gene Human DNA फिर उसके बाद इसमें Determine the Sequence 3 Billion यह देखिए 3 Billion चेमिकल बेस पेर यह आप देख लेंगे Store, Database Store इसमें किया जाता है Information Database Store होते हैं Improve Tools for Data Analysis यह देख लेंगे तो ऐसे से चीज़े आप देख लेंगे 13 years यह लगे थी यहाँ पर दिया गया है 2003 में Complete 2005 में Complete हुआ था 2003 में Complete हो गया था यह भी चीज़े यह देखिए 2003 में Completed this project 2003 में Complete हो गया था तो यह सब चीज़े हम लोग Complete कर लिए हैं जो चीज़े बती बची होंगी वो सब चीज़े बाद में देख लेंगे हाँ एक यह भी देख लीजिए ESTS का पूरा नाम देख लीजिए Extra Sequence Tag इतना ही देख लीजिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ज़्यादा चीज़े और कबर करेंगे यह देख लीजिए BAC क्या होता है YAC क्या होता है यह भी Important है देख लीजिएगा BAC क्या है Bacterial Artificial Chromosome है और YAC क्या है East Artificial Chromosomes है भाई काफी मेनत की जा रही है प्लीज चलिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें जो भी करना हो करते रहें लेकिन पढ़ाई करते रहें पढ़ाई नहीं बंद होनी चाहिए आपका मेन गोल होना चाहिए कि Selection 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 के बाद By CET Neat Channel को भूलना नहीं है बहुत मेनत की जा रही है ऐसे नहीं वीडियो बनती है इस वीडियो को बनाने में चार घंटे लगे हैं ऐसे अभी इडिर करना सब करना चार घंटे लग जाएंगे चार घंटे इस समय मुझे निकालना अपने लच्छ को पीछे खीजना लेखिना आपकी दुआएं लगी तो पीछे नहीं सेलेक्शन हो जाएगा नर्सिंग ऑफिसर में मेरा भी दोजार चोबिस में अभी देखिए आँ नर्सिंग ऑफिसर के लिए अभी मैं कौन सा एक्जाम मुझे देना है वाई कल्यान सिंग इस्टिट्यूट लखनौ जो कैंसर इस्टिट्यूट है फिर उसके बाद देना है एक आरे मेल राम अनोहल लोहिया जो लोहिया हास्पिटल आप सुने होंगे हास्पिटल में उसकी भी नर्सिंग ऑफिसर की बैकन सी आई है उसका फार्म में भार दिया हूँ थार्ड पर हो गया एस्टिट्यूट अफिसर का इसी बार एकजाम होगा तो यह भी दो तीन एकजाम है उसमें स्लेक्शन हो जाएगा तो फिर मज़ा आएगा फिर लड़ू बटेगी आपके घर पर पहुचेगा लड़ू खाएंगे फिर डांस करेंगे फिर उसके बाद मज़ा आएगा चलिए आगे देखते हैं हीमें जिनोम कंटेन इतना देखिए 31, 61, 4 मिलियंस नुकलियोटाइड बेस आप देख लेंगे हीमें जिनोम में कितने मिलियंस नुकलियोटाइड बेस होते हैं तो 31, 64, 7 ये इतना याद होना चाहिए नुकलियोटाइड बेस होते हैं यहाँ पर मिलियंस लिखा है अगर बिलियंस की बात कर देगा तो 3.1647 इंटू 10 के पावर 9 लगा देंगे तो फिर बिलियंस में आजाएगा B ILLION Billion में पूछेगा तो ये लिखेंगे 3.1647 तो ये लिखेंगे अगर मिलियंस में पूछेगा तो ये लिखेंगे human genome contents कितने मिलियंस नुकलियोटाइड बेस होते हैं तो ये आप देख लिजेगा अगर average gene consist इसमें ये सब देख लीजेगा चलिए यहाँ एक आप ये full farm ये देख लीजेगा ESCNPS का full farm क्या होता है ये देख लीजेगा single nucleotide polymorphism होता है single nucleotide polymorphism होता है तो ये इसका full farm हो गया फिर application हा future challenge कुछ future challenge में human genome project को कुछ challenge किया गया होगा ये नए योगी की शुरुवात जब होई होगी तब कुछ हुआ होगा कहानी इसमें तो कुछ फिर उसके बाद एक और topic बचता है DNA finger printing next video में करें क्या यार काफी ठकावट से मासूस हो रही है ये शरी में और चलिए थकावट क्या अभी तो कराई दे डेने finger printing क्या है DNA finger printing human genome यहां पर DNA finger printing DNA finger printing एक क्या है ये डेने डेने finger printing होती क्या है पहले तो यही चीज़े पता होनी चाहिए ना कि DNA finger printing यह होती है जैसे लगता है कि कोई finger printing है जैसे DNA finger printing क्या है DNA finger printing यह एक पहले तो यह देख लिजिए DNA यह क्या है यहां पर दिया गया यह प्रेसीडिंग सेक्टन 99% सेक्वेंस एमंग हीमन दस से एजीमिंग हीमन जीनोम 3 into 10 के पावर 9 बेस पियर यह आप देख लिजेगा कि हीमन जीनोम का कितने बेस पेर होता है 3 into 10 के पावर 9 बेस पियर होता है फिर उसके बाद DNA finger printing यह एक आडेन्टिफाई मसीन है जमान के च होता है find out genetic difference चे करता है बेट बीन 2 individual दो individual किसी पापुलेशन में है तो वो DNA finger printing individuals population में क्या करता है genetic difference करता है बस इतना जानिए genetic difference बता देता है DNA finger printing यह चीजे बता देती हैं फिर उसमें आप अलेक जेफरी इसमें आद करेंगे अलेक जेफरी अगर दिया होगा तो जुरूर दिया होगा कहीं ना कहीं इसमें मैंने देखा था अलेक जेफरी की बात कहीं ना कहीं किया गया होगा तो इसमें जो यह DNA फिंगर प्रिंटिंग टेक्निक है ना इसमें DNA फिंगर प्रिंटिंग एक एक लेटर पढ़ना पड़ेगा क्या इसमें खोजने के लिए तो यहां पर देखिए एक satellite DNA होता है, यहां पर repetitive DNA, यहां पर DNA polymorphism sequence, polymorphism यहीं पर बगल में आप लिख लीजिए, ऐसे गोला मार के लिख लीजिए, वो तो मिलता रहेगा, जो मिलना DNA इसमें एक यह जो DNA finger printing एक टेकनिक है, DNA finger printing वाज initially जो develop किया गया था, वो एक scientist के नाम था alec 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 jfri j e f e j f r e y s alec jfri, यह आप देख लीजिएगा, alec jfri क्या है, यह इन्हों ने DNA finger printing को develop किया था, तो यह हो गया, इसमें एक आप, एक इसमें क्या चीज आपको देखना है, यह एक यह देख लीजिएगा, यहां पर, यहां पर, यह क्या चीज, हाँ, bntr, bntr का full form देख लीजिएगा, variable number of tendon repeats, यह चीज हो जाएगा, तो चलिए, हम लोग पूरा complete किये, pscr, ocr, हम लोग देखेंगे, बाद में, blotting, वो जब देखेंगे, और चीज़े clear हो जाएगे, तो हाँ, चलिए, next video में करेंगे भाई, आप लोग इस chapter को finish हो गया है, तो next video में करेंगे, और अच्छे से आप लोग पढ़ते रहें, selection इस साल लेने की उमीद काफे लोग अपना शंता प्रोड्यूस करें, और डेली के डेली आप 10-12 गंटे पढ़ाई करें, जितना हो सके उतना पढ़ाई करें, कोई count ना करें कि 12 गंटे पढ़ने हैं, 10 गंटे, जितना भी हो सके, आठ गंटे से तो कम होना नहीं चाहिए, नहीं दूद तो इस समय नहीं आ रही होगी, अगर आ भी रही होगी तो यह लग रहा होगा, selection नहीं होगा, तो लगता ही है, जो student पढ़ते ही हैं, चलिए next वीडियो में हम लोग इसकी question करेंगे, जानदार question कर लेंगे ना, तो यह chapter cover हो जाएगा, और जो description box में link provide की जाएगा, उसको complete करना,